हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं NPCIL यानी कि nuclear power corporation of India limited की तरफ से जो रिक्रूटमेंट निकल कर आया है, यहाँ पे इंगेजमेंट ऑफ ट्रेड अप्रेंटिस के लिए यहाँ पे है। तो ये एडवर्टाइजमेंट नंबर जो नोटिस है जारी कर दिया गया, उसका एडवर्टाइजमेंट नंबर जो है N P C I L slash K K N P P slash H R M slash zero दो दो हज़ार इक्कीस। और ये जो इसका क्लोजिंग डेट है रिसिप्ट ऑफ एप्लीकेशन का, ये सोलह आठ दो हज़ार इक्कीस को रिसिप्ट बंद हो जाएगा। तो देखिए, यदि आपने रिसेंटली या आप अपना आईटीआई पास कर चुके हैं तो आप ये फॉर्म को अप्लाई कर दीजिएगा। बहुत ही अच्छी वैकेंसी यहाँ पे आया हुआ है, लगभग हर ट्रेड से आया हुआ है। चलिए मैं दिखाऊँ आपको। तो यहाँ पे देख लीजिए, यदि आप फिटर ट्रेड से किए हुए हैं तो यहाँ पे पचास सीटें फिटर ट्रेड में आया है, मशीनिस्ट से पच्चीस सीट आया है, वेल्डर और वेल्डर गैस एवं इलेक्ट्रिक से आठ सीट आया है, इलेक्ट्रीशियन से चालीस सीट आई है, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक से बीस सीट आई है और पंप ऑपरेटर कम मैकेनिक से पाँच सीट आई है, उसका इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक से बीस सीट आई है और मैकेनिक इंडस्ट्रियल एयर कंडीशनर से कंडीशनिंग से पाँच सीट आई है। टोटल जो पोस्ट आया हुआ है यहाँ पे एक सौ तिहत्तर पोस्ट आया हुआ है, जो कि काफ़ी ज़्यादा मात्रा में गाइज। यदि आप पास आउट हो चुके हैं अपनी आईटीआई तो ज़रूर इस फॉर्म को फिल करिएगा, ठीक है। अब देखिए, फिटर ट्रेड के लिए आपकी एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए, तो टेन प्लस टू कम कम होना चाहिए या गणित दस दसवीं में आपका गणित होनी चाहिए, टेन प्लस टू में विज्ञान होना चाहिए, उसके साथ आपके फिटर ट्रेड में आईटीआई उत्तीर्ण होना चाहिए। यदि आप आईटीआई उत्तीर्ण हैं टेंथ पास के बाद भी तो आप एलिजिबल हैं इसके लिए। यदि आप मशीनिस्ट आईटीआई ट्रेड से किए हुए हैं तो आप एलिजिबल हैं इस फॉर्म को भरने के लिए। यदि वेल्डर आप एट पास के बाद यदि वेल्डर ट्रेड से आईटीआई किए हुए हैं तो आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं। ये देखिए, यहाँ पे कोई भी एनसीवीटी एससीवीटी कोई भी यहाँ पे चीज़ें नहीं बताया है, इस वजह से एससीवीटी वाले और एनसीवीटी वाले दोनों कैंडिडेट इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। यदि आप इलेक्ट्रीशियन आईटीआई ट्रेड से पास किए हुए हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देनी है कि अपीयरिंग कैंडिडेट इस फॉर्म को नहीं भर सकते हैं, जो कैंडिडेट पास आउट हैं वही सिर्फ भरेंगे। इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक्स से यदि आप आईटीआई किए हैं तो आप फॉर्म को भर सकते हैं। पंप ऑपरेटर से यदि आप आईटीआई किए हुए हैं, सॉरी पंप ऑपरेटर से यदि आप आईटीआई किए हैं तो भी इस फॉर्म को आप भर सकते हैं। अगला है इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक से, यदि इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक से यदि आप आईटीआई पास कर चुके हैं रेडियो मैकेनिक ट्रेड से या इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक्स टेक्नीशियन से या इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक्स से, तो आप इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक के लिए फॉर्म को भर सकते हैं। अगला जो है mechanic chiller plant industrial air conditioning के लिए, तो यदि आप ITI mechanic refrigeration and air conditioning plant trade से किया हुआ है तो आप मैकेनिक इंडस्ट्रियल एयर कंडीशनिंग के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगला जो पोस्ट आया हुआ है, तो ये इतने जो वैकेंसीज आई हुई हैं मैं ऑलरेडी डिस्कस कर दिया हूँ कौन कौन से ट्रेड से, एक बार आप देख लीजिएगा, यदि क्लियर नहीं होगा तो पीछे वीडियो करके। अब यहाँ पे आपका जो आयु लिमिट होनी चाहिए सोलह आठ दो हज़ार इक्कीस को जो आपका एज होना चाहिए अठारह से अठारह वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए, यानी कि अधिक होनी चाहिए। सामान्य अभ्यर्थी ई डब्ल्यू एस अभ्यर्थी के अधिकतम जो आयु होनी चाहिए ट्वेंटी फोर ईयर्स होनी चाहिए। और यहाँ पे आपको एज रिलैक्सेशन मिलेगा, यदि आप एस टी एस सी से हैं तो पाँच वर्ष की छूट मिलेगी और ओ बी सी से है तो तीन साल का और पी डब्ल्यू डी से है तो दस साल का छूट मिलेगा। जो भी मा पात्रता मानदंड गणना की जाएगी ये सोलह आठ दो हज़ार इक्कीस को पूरी हो जानी चाहिए आपका पूरा। शारीरिक यहाँ पे स्टैंडर्ड आप फिजिकल फिटनेस होना चाहिए, जो कि कोई भी संक्रामक बीमारी नहीं होनी चाहिए आपको, तो इस फॉर्म को आप फिल कर सकते हैं। संक्रामक बीमारी जैसे टीबी वगैरह की बीमारी जो कि फैलने वाली बीमारियाँ होती हैं नहीं होनी चाहिए। और आपका न्यूनतम ऊंचाई जो होनी चाहिए एक सौ सैंतीस सेंटीमीटर होना चाहिए, वजन आपका 25.4 किलोग्राम होना चाहिए और छाती के आकार पर विचार किए बिना छाती फुलाना 3.8 सेंटीमीटर से कम नहीं होनी चाहिए, इतना आपका होना चाहिए ना। विजन आपका विजन जो है किसी भी आंख या पलकों में कोई भी रोगग्रस्त स्थिति नहीं होनी चाहिए जो कि जोखिम या बढ़ाना पुनरावृत्ति के लिए उत्तमदायी हो सकता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं विजन के लिए यदि आप चश्मा पहन रहे होंगे तो आपको अलाउ है ना, चश्मे पहनने के लिए अलाउ है। अब यहाँ पे बात करेंगे चयन की प्रक्रिया क्या होगी, तो सबसे पहले कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा obtain mark in ITI course. यदि आप आईटीआई में जितना अच्छा परसेंटेज लाए हैं उसी के हिसाब से मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। उसके बाद पर जो भी प्रशिक्षु है उसको सिलेक्शन के लिए अप्रेंटिस के लिए सबसे पहले भूमि भूमिहीन लोजर को बुलाया जाएगा। उसके बाद स्थानीय राधापुरम तालुका से जो बिलोंग करेगा उसको, उसका तिरुनेलवेली डिस्ट्रिक्ट से, उसके बाद तमिलनाडु और अदर, इनको बेनिफिट ज़्यादा मिलेगा। जहाँ भी बराबर होता है निम्नानुसार प्राथमिक दी जाएगी। सबसे पहले प्राथमिकता उनको दी जाएगी जिनका आईटीआई पर्सन जिनका हाई मार्क होगा, यानी कि हाई परसेंटेज होगा, उनको सबसे पहले दिया जाएगा। और जिनका बर्थ सबसे पहले होगा, यानी कि यदि मान लीजिए कि आपका उन्नीस सौ अंठानवे का बर्थ है या कोई उन्नीस सौ पंचानवे वाला भरा हुआ है तो उसको पहले प्रेफरेंस दिया जाएगा, सब जिसका एज अधिक होगा ना। उसके बाद बात करें प्रशिक्षण संस्थान का, तो प्लेस ऑफ ट्रेनिंग आपका Kudankulam nuclear power project post Radhapuram taluk Tirunelveli जिला बासठ इकहत्तर जीरो छः में होने वाला है। तो यहाँ पे आपका अप्रेंट जो होगा ट्रेनिंग चलेगा। ट्रेनिंग की जो अवधि होगी वन ईयर होगा। इसके दौरान आपको अमाउंट स्टिपेंड जो मिलेगा वो आठ हज़ार आठ सौ पचपन रुपये मिलेगा।
जो कि candidate undergo two years ITI course, जो दो साल का आईटीआई कोर्स किए हुए हैं, और जो कैंडिडेट एक वर्ष का आईटीआई कोर्स किए हुए हैं उनको सतहत्तर सौ रुपये मिलेगा। उसका आवेदन कैसे करना है, तो आवेदन के लिए आपको अप्रेंट W W dot apprenticeship India O R G पर सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। ठीक है, यदि आप आईटीआई पास हैं तो अप्रेंटिस करने के लिए अप्रेंटिसशिप की वेबसाइट है, इस पे आपको सबसे पहले क्या करना होगा, अपना रजिस्ट्रेशन करना होगा और इस रजिस्ट्रेशन के थ्रू आपको फॉर्म को फिलअप करना होगा। उसके बाद बोल रहा है रजिस्ट्रेशन करने के बाद यदि आप पहले भी ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन किए हुए हैं अप्रेंटिसशिप पोर्टल पे तो आपको दोबारा रजिस्ट्रेशन नहीं करना है। रजिस्ट्रेशन करते वक्त आपको डॉक्यूमेंट्स को रखना चाहिए, पासपोर्ट साइज कलर फोटोग्राफ रखिएगा, हाई स्कूल का सर्टिफिकेट मार्कशीट रखिएगा, उसके बाद आईटीआई का मार्कशीट सेमेस्टर वाइज और सर्टिफिकेट रखिएगा, अपना जन्मतिथि के लिए क्लास टेंथ का सर्टिफिकेट रखिएगा, डेट ऑफ बर्थ के लिए आप क्लास टेंथ सर्टिफिकेट या कोई भी म्यूनिसिपैलिटी पार्टीज़ की सर्टिफिकेट होनी चाहिए और अभ्यर्थी का हस्ताक्षर होना चाहिए। इन इतनी चीज़ें होनी चाहिए आपको इसमें रजिस्टर करने के लिए। अब आपको करना क्या है, उक्त पोर्टल पर पंजीकरण करने के बाद आपको यानी कि apprenticeship India dot O R G पे अपना रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको पंजीकरण स्थान पर ये नंबर डालेंगे। चलिए मैं दिखाऊं आपको कैसे ये चीज़ें करना है, सारी चीज़ें। तो सबसे पहले इस रजिस्ट्रेशन नंबर को आप कॉपी कर लीजिए ना, इसी रजिस्ट्रेशन नंबर से, इस्टेब्लिश रजिस्ट्रेशन नंबर से आपको मिलना है। तो इसको मैं कॉपी कर लिया। तो देखिए गाइस, सबसे पहले आपको W W dot apprenticeship India O R dot O R G पे चले जाना है। चलिए मैं इसको ओपन कर ले रहा हूँ। तो मैं ऑलरेडी ओपन करके रखा हूँ यहाँ पे, ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, देख सकते हैं। Apprenticeship India apprenticeship India dot O R G पे मैं आ चुका हूँ। उसके बाद आपको आना होगा यहाँ पे थ्री डॉटेड लाइन वाले पे। थ्री डॉटेड लाइन पे आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल जाएगा और आपको यहाँ पे अप्रेंटिस अपॉर्चुनिटीज़ पे क्लिक करना है। ऐसे क्लिक करेंगे अप्रेंटिस अपॉर्चुनिटीज़ पे, उसके बाद आपको ये थ्री डॉटेड लाइन पे फिर टैप कर देना है। टैप करेंगे तो आपको नीचे जब आएंगे तो यहाँ पे देखिए इस्टेब्लिश इस्टेब्लिश नंबर आपको दिया गया है ना। इस इस्टेब्लिश नंबर नेम से आपको क्या करना है, सर्च कर लेना है। तो इस्टेब्लिश नंबर जो आपका ये पीडीएफ में ये नंबर जो दिया हुआ है रजिस्ट्रेशन नंबर, यहाँ पे इसको आप कॉपी कर लीजिएगा। इस्टेब्लिश रजिस्ट्रेशन नंबर इसको कॉपी कर लेंगे। देखिए मैं कॉपी कर लिया हूँ, इस्टेब्लिश रजिस्ट्रेशन नंबर को कॉपी कर लिया और इसको इसमें क्या करिएगा, पेस्ट कर दीजिएगा इस्टेब्लिश नेम में आकर।
तो इसको पेस्ट करेंगे तो आपको कुछ इस प्रकार पोर्टल खुलकर आ जाएगा आपका। देखिए यहाँ पे nuclear power corporation of India limited, इस पर टैप कर दीजिएगा। जैसे ही टैप करेंगे और नीचे की तरफ आएंगे तो आपका जितने भी NPCIL यानी कि nuclear power corporation of India limited के तरफ से जो चौदह अप्रेंटिस आई हुई हैं, चौदह अपॉर्चुनिटीज़ हैं, जैसे कि फीटर में है, आप लोग देख सकते हैं फीटर में, उसके बाद मशीनिस्ट में भी आया हुआ है। और मैं ऑलरेडी ये पोस्ट बता चुका हूँ कितना कितना है, fitter, electrician, machinist, fitter, welder, machine mechanic centre, air conditioning plant industry, जो भी मैंने डिस्कस किया है। और जो भी आपका ट्रेड है कुछ नहीं करना है, रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी किए होंगे तो यहाँ पे आपको अप्लाई कर देना है। यहीं से रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा। ऑलरेडी ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन है तो लॉगिन करके आपको बस अप्लाई कर देना है और आगे अप्लाई कर देंगे तो बस आपका फॉर्म फिलअप हो जाएगा। और उसके बाद जब फॉर्म फिलअप हो जाएगा तो अब आपको करना क्या है, वहाँ से फॉर्म फिलअप हो जाएगा। उसके बाद आपको जितने भी ऑनलाइन पंजीकरण पूरा होने के बाद अभ्यर्थी को इस विज्ञापन के साथ संलग्न आवेदन की हार्ड कॉपी प्रति भरना आवश्यक है, यानी कि हार्ड कॉपी आपको भरना होगा। और भरने के बाद भरे हुए आवेदन पत्र के साथ निम्नलिखित दस्तावेजों की स्वयं सत्यापित डाक या स्पीड पोस्ट या कुरियर द्वारा आपको वरिष्ठ प्रबंधक मासम प्र मानव संसाधन भर्ती अनुभाग, Kudankulam nuclear power project, Kudankulam post, Radhapuram taluk, Tirunelveli जिला बासठ इकहत्तर जीरो छः पर भेज देना है। तो एक बार यहाँ पे मैं एक बार और कर दूँ, हार्ड कॉपी आपको भरना है, हार्ड कॉपी आपको भेजना पड़ेगा। तो जो भी आप ऑनलाइन फॉर्म को रजिस्टर करेंगे उसको प्रिंट आउट निकालवा लीजिएगा और उसके साथ आपको ये दस्तावेज भी लगाने हैं। ऑनलाइन करने के बाद गाइज आपको क्या करना होगा कि आपको एक ऑनलाइन पंजीकरण पूरा करने के बाद आपको अभ्यर्थी को विज्ञापन के साथ संलग्न आवेदन की हार्ड कॉपी भरना होगा। आवेदन की हार्ड कॉपी आपको कहाँ मिल जाएगा, सबसे नीचे आएंगे तो ये आपका आवेदन का हार्ड कॉपी है, इसको प्रिंट आउट करना पड़ेगा ना। ये फॉर्म को प्रिंट आउट कर लीजिएगा। यहाँ पे देखिए यही फॉर्म है, application for the apprenticeship training under the act of 1961। तो यहाँ पे आपको ये फॉर्म को फिलअप कर देना है, अपना फ़ोटो, अपना अप्लाइड किसके लिए अप्लाइड कर रहे हैं, फिटर, टर्नर, इलेक्ट्रीशियन, जो भी आपका पोस्ट ट्रेड है वो आपको यहाँ पे अपना नाम, पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन नंबर, जो रजिस्ट्रेशन नंबर आपका मिलेगा या ऑलरेडी होगा वो, उसके बाद अपना father name, mother name, link, date of birth, nationality, सारे फॉर्म को फिलअप कर लीजिएगा। और इस फॉर्म को फिलअप करने के बाद, इस फॉर्म को फिलअप करने के बाद आपको क्या-क्या इसमें दस्तावेज लगाना है, तो आपको 10 का सर दस्तावेज लगाना है, यस कर दीजिएगा। जो जो चीज़ें आप लगाए होंगे, आईटीआई का सर्टिफिकेट लगाए हैं वो यस कर दीजिएगा।
उसके बाद आपको यहाँ पे आईटीआई की मार्कशीट का सर्टिफिकेट लगाए तो यस कर दीजिएगा। उसके बाद सर्टिफिकेट फ्रॉम गैजेट ऑफिसर से या इंस्टीट्यूट से ओरिजिनल अटैचमेंट है तो इसको भी यहाँ कर दीजिएगा। उसके बाद S T S C candidate हैं या ओबीसी का सर्टिफिकेट लगाए होंगे तो यस कर दीजिएगा, या अदरवाइज अगर आप जनरल से होंगे तो नहीं करिएगा। उसके बाद आपको ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट होगा तो उसके लिए यस, अदरवाइज नो करिएगा। उसके बाद लैंड लूजर सर्टिफिकेट है तो यस करिएगा, अदरवाइज नो कर दीजिएगा इसको। उसके बाद पी डब्ल्यू डी सर्टिफिकेट नहीं होगा तो इसको भी नो करिएगा। आधार कार्ड अनिवार्य है, यहाँ पे आधार कार्ड, आधार कार्ड क्या है, मैंडेटरी अनिवार्य है, यस इसको लगाइएगा। आधार कार्ड की फोटो कॉपी लगा दीजिएगा। और अदर क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस रखे होंगे तो उनको भी लगा दीजिएगा यहाँ पे। और हाल का पासपोर्ट साइज दो फोटो आपको संलग्न करके आपको स्वप्रमाणित सभी जितने भी दस्तावेज लगाएंगे क्या करेंगे, प्रमाणित किया जाएगा। और जिराक्स प्रति आपको भरना, जिराक्स करा लीजिएगा इन सभी डॉक्यूमेंट्स को, और सेल्फ अटेस्टेड करना है ना। और यहाँ पे अपना दिनांक, हस्ताक्षर और प्लेस लिखकर इसी फॉर्म को आपको भेज देना है ना। ये चरित्र प्रमाण पत्र आपको देखिए, ये पदनाम, ये वह स्थिति पता, हस्ताक्षर ना, ये वो लोग करेंगे। अब उसके बाद आपको क्या करना है, कहाँ पे भेजना है, चलिए मैं बताता हूँ एक बार। और एड्रेस, इस एड्रेस पे आपको भेज देना है। पता नोट कर लीजिए गाइज, आपको कहाँ भेजना है। आप या तो हिंदी में अपना पत, इस पते पे भेज दीजिए, या इंग्लिश में senior manager H R M H R recruitment section, Kudankulam nuclear power project, Kudankulam post, Radhapuram taluk, Tirunelveli district बासठ इकहत्तर जीरो छः पे भेज दीजिएगा। और ये डॉक्यूमेंट्स आपको लगाना है, दस बारह का सर्टिफिकेट जो होगा वो, उसके बाद आईटीआई का सर्टिफिकेट और मार्कशीट, और अदर क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस होगा वो। अगर गैजेट सर्टिफिकेट से कोई टू इयर्स का गैजेट सर्टिफिकेट है तो वो लगा दीजिएगा। ओबीसी एसटीसी का सर्टिफिकेट है, लैंड लूजर है उसका सर्टिफिकेट, जो सर्टिफिकेट इसमें आपको अवेलेबल है वो लगा दीजिएगा। ईडब्ल्यूएस के लिए यहाँ पे प्रमाण पत्र जो है एक चार दो हज़ार इक्कीस तक जारी किया होना चाहिए, उसके बाद जारी होगा तो आपको वो चीज़ें नहीं लगाना है ना। तो ये चीज़ें याद रखिएगा। आधार कार्ड जरूर लगाएगा क्योंकि ये मैंडेटरी है। आवेदन की अंतिम तिथि आपको सोलह आठ दो हज़ार इक्कीस तक पहुंच जाना चाहिए, तो आपके पास अभी काफ़ी समय है गाइज, आराम से इस फॉर्म को फिलअप करके आप भेज सकते हैं। सोलह अगस्त दो हज़ार इक्कीस तक आपका फॉर्म वहाँ पे पहुँच जाना चाहिए दिए गए एड्रेस पे। तो ये मुख्य इन्फॉर्मेशन था जो मुझे आपको देना था। मुझे उम्मीद है कि ये आपको पसंद आया होगा, और पसंद आया होगा तो एक वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और चैनल पे पहली बार होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, और इस फॉर्म को ज़रूर अप्लाई करिएगा क्योंकि गाइज NPCIL में यदि वैकेंसी आता है तो इसमें आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलता है यदि आप यहाँ से अप्रेंटिस करते हैं तो। आज के लिए इतना ही। Thanks for watching this video guys.